Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए कितनी खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ जो आपको बहुत पसंद आने वाली है। ये एक कलर की डिज़ाइन है, बहुत ही सिंपल और सोबर डिज़ाइन है, बहुत ही आसान सा पैटर्न है। इस पैटर्न का यूज़ आप शॉल बनाने में कर सकते हैं, ladiescardigan जैकेट में बना सकते हैं, बच्चों की फ्रॉक में कर सकते हैं। तो चलिए पहले हम इसे स्टार्ट करते हैं ताकि आपको इसका लुक पता चले। देखिए, सबसे पहले तो हमें इस तरह से गांठ लगा लेनी, ठीक है। गांठ लगाने के बाद हम यहाँ पे लूज चैन बनाएंगे। हमें जो चैन बनानी है आठ का मल्टीपल प्लस सेवन, आठ आठ के हिसाब से चैन लेनी है और सात चैन एक्स्ट्रा लेनी है, ठीक। एक दो तीन चार पाँच, आपको चैन लूज बनानी है, ध्यान रखिएगा कि लूज बनानी है, थोड़ा सा इसको इस तरह से ऐसे, ठीक है। तो हम एट का मल्टीपल प्लस सेवन चैन बना लेते हैं। ये देखिए, ये मैंने बत्तीस और सात उनतालीस चैन लिए, थर्टी नाइन चैन बना ली है मैंने, और एक एक्स्ट्रा ली है। कभी बाई चांस हमारी काउंटिंग में गड़बड़ हो जाती है तो एक दो चैन आप एक्स्ट्रा ही बनाएं, ठीक है। अभी बेस रो हम बनाएंगे। देखिए एक दो, दो चैन हम बनाएं और तीसरी चैन छोड़ के चौथी में fourth chain, one two three fourth, fourth में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। अब हम सारी चेन्स में डबल क्रोशिया बना लेंगे इस तरह से, double crochet in every chain, देखिए इस तरह से, ठीक है। सब में हम डबल क्रोशिया बना, ये हमारी बेस रो है क्योंकि जब भी हम शॉल या कार्डिगन बनाते हैं तो नीचे हमें बेस के रूप में जो चेन चाहिए थी तो हमें इस तरह से बनाना होता है। तो बना लेते हैं इसको। ये देखिए, ये हमने एक रो बना ली है। अभी हमें एक और बेस रो बनानी है। देखिए यहाँ पे हम एक चेन लेंगे, अब यहाँ से हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक दो तीन चार, तो ये चार हमने सिंगल क्रोशिया बनाया और एक ये हमारी चैन थी यहाँ पे, ठीक है। देखिए चार और ये, ठीक। अब यहाँ से हम पाँच, यहाँ से हमें पैटर्न स्टार्ट करना है। तो देखिए यहाँ पे जो है, देखिए यहाँ पे हम पांच और सिंगल क्रोशिया, यहाँ से हमारा पैटर्न स्टार्ट है। देखिए एक दो तीन चार और ये पाँच हो गया। फिर तीन चेन बनाएंगे, देखिए एक दो तीन, तीन हो गया। फिर देखिए वापस से यहाँ पे एक दो तीन छोड़ेंगे, चौथे से स्टार्ट करेंगे। देखिए वन टू थ्री फोर फाइव, ये हमने पांच सिंगल क्रोशिया बनाया। देखिए पांच सिंगल क्रोशिया हमारा बन गया। फिर उसका तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, ठीक है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि मैं सारे जो अपने क्रोशिया प्रोजेक्ट है लगभग दस नंबर की क्रोशिया हुक से बनाती हूँ, क्योंकि ऊन जो है थ्री प्लाई का यूज़ किया है और इतनी मोटी ऊन के लिए आप दस नंबर का क्रोशिया परफेक्ट होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक दो तीन स्किप करेंगे, फिर फोर्थ से हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, चार पाँच छः, सात और ये आठ, ये पाँच हो गया। आठ आठ चैन तक बना लिया। देखिए पाँच हमारे पास सिंगल क्रोशिया, one two three four five. फिर से एक दो तीन, तीन चैन, फिर एक दो तीन छोड़ेंगे, चौथे में एक दो तीन चार पाँच हो गया पाँच। ये हमने पांच डबल क्रोशिया, पांच सिंगल क्रोशिया बना लिया। अब यहाँ पे हमारे पास पांच डबल क्रोशिया जिसके ऊपर हम बॉर्डर के लिए पांच सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक दो तीन चार और ये लास्ट पाँच, ये देखिए ये पाँच, ठीक है। ये हमारी बेस रो है। स्टार्टिंग आपको सिंगल क्रोशिया से ही करनी। फिर अब यहाँ से हम टर्न हो जाएंगे। देखिए अब टर्न होने के बाद देखिए फर्स्ट रो हमारी यहाँ से है, ठीक है। एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे। अब इसमें बना लिया, फिर इसमें देखिए हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन और ये चार हो गया। ये देखिए चार, ये जो तीन चेन बनाई ये भी हमारा डबल क्रोशिया। ये हमारे पास बॉर्डर का काम करता है। जब भी आप कार्डिगन वगैरह बनाएं तो border as a border button hole, button hole का और बटन और बटन होल की पट्टी के लिए, स्ट्रिप के लिए यहाँ पे ये पांच लाइन बना। अगर आपको शॉल बनाना है तो तीन आप इधर से कम कर दें और तीन इधर से, तो यानी कि आपको एट का मल्टीपल प्लस वन ये इस तरह से लेना होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, ठीक। यहाँ से देखिए पैटर्न हमारा स्टार्ट है, दो चेन बनाएंगे, ठीक है। अब देखिए जो फर्स्ट वाला डबल सिंगल क्रोशिया, इसके अंदर हम इसे एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर जो लास्ट वाला है, देखिए जो लास्ट वाला है इसमें हम इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम इसे बंद कर देंगे, ठीक। फिर दो चेन बनाएंगे। फिर अब ये जो स्पेस है इसमें हम पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये एक दो तीन चार और ये पाँच, ठीक है। ये हमने पांच डबल क्रोशिया बनाया, ये देखिए इस तरह से। अब देखिए पांच डबल क्रोशिया के बाद फिर हम सेम पैटर्न रिपीट करेंगे। देखिए एक दो, दो के बाद फिर देखिए जो पहला वाला डबल क्रो-, सिंगल क्रोशिया, देखिए फर्स्ट, फर्स्ट सिंगल क्रोशिया में हम एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर ये लास्ट वाले में देखिए इसमें, इसमें हम इस तरह से इसको बनाएंगे। फिर इसे हम इस तरह से बंद करेंगे। फिर एक दो, दो के बाद फिर इसमें पांच डबल क्रोशिया, दो तीन, चार, पाँच, देखिए, ठीक है, ये देखिए इस तरह से बनेगा। फिर वापस से यही पैटर्न रिपीट करेंगे। देखिए दो चैन, फिर फर्स्ट वाले सिंगल क्रोशिया में हम एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर लास्ट वाले में, देखिए लास्ट वाले में ध्यान दीजिएगा ये हमारी रो फर्स्ट है, इसको बंद किया, फिर यहाँ पे हम दो चैन लेंगे, फिर इसमें हम पांच डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है। फिर दो चैन, देखिए दो चैन, और फिर फर्स्ट वाले में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इनकम्प्लीट। फिर यहाँ पे देखिए एक दो, यहाँ पे आपको काउंट करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे हमारे पास वो बटन पट्टी के भी है। एक दो तीन, चौथे में, चौथे वाले में हम ये लेंगे इस तरह से। देखिए तीन स्किप किया बीच में, देखिए वन टू थ्री देख सकते हैं, ठीक है, चौथे वाले में बनाए। फिर दो चैन लेंगे। अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट से ही हम डबल क्रोशिया बना लेंगे, पांच डबल क्रोशिया बनेगा, एक दो तीन चार, और ये लास्ट में जो चैन थी इसमें हम बनाएंगे पाँच। ये देखिए ये हमारी फर्स्ट रो है, ठीक। बेसिकली जो डिज़ाइन है ये सिर्फ दो लाइन की है, पर हमें फिर उसके बाद इसे शिफ्ट करना होता है डिज़ाइन को। अब देखिए यहाँ पे फिर एक दो तीन, ठीक है, फिर ये चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। शॉल के लिए आप कम रख सकते हैं, जैसा कि मैंने बताया प्लस वन कीजिए, multiple of eight plus one for shawl. Cardigan के लिए इतना ही रखिए, ठीक है। ये देखिए, ठीक है, यहाँ तक हमने इसे बना लिया। अब ये जो हमने ये बनाया है इस तरह से, ये दोनों जो हैं हमने दोनों को एक किया है। अब हमें यहाँ फैलाना है। ये जो डबल क्रोशिया है देखिए दोनों का हमने एक किया था, अब इसे हमें इस तरह से करना है। तो देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ ऐसे लेंगे, यहाँ से इसके यहाँ से इस तरह से लेंगे और ये इस तरह से बनाएंगे, इसको लंबा करेंगे, ठीक है। फिर इसे हमने बना लिया। फिर यहाँ पे एक दो तीन, तीन चैन, फिर वापस से इसी में हम एक डबल क्रोशिया इस तरह से बनाएंगे। देखिए ये, ये देखिए हो गया। फिर ये जो पांच है इसके ऊपर हम पांच डबल क्रोशिया ही रखेंगे इस तरह से। देखिए एक दो तीन चार और ये पाँच, देखिए हो गया। ये देखिए फिर से देखिए ये जो हिस्सा है, ये स्पेस, इसके अंदर हम इसको इस यहाँ पहली बार जो निकालेंगे, देखिए दो बार हमको निकालना है डबल क्रोशिया में, तो पहली बार थोड़ा सा टाइट रखेंगे, इसको लूज करेंगे और ये हमने बंद किया। फिर एक दो तीन, तीन के बाद फिर वापस से इसमें इस तरह से इसको बड़ा किया, फिर इसे हमने बंद किया। फिर वापस से पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। पांच डबल क्रोशिया पे हमें पांच डबल क्रोशिया ही बनाना है। एक दो तीन, चार और ये पाँच। ये देखिए, तो इसी तरह से हम इस रो को कंप्लीट करेंगे। यहाँ से इसके नीचे से ऐसे लेंगे, इसको बड़ा करेंगे, ऐसे करेंगे, फिर एक दो, फिर तीन, तीन चैन, फिर वापस से इसी में से लेंगे, इसको बड़ा खींचेंगे और फिर ये बंद किया, फिर पांच डबल क्रोशिया, एक दो तीन चार और ये पाँच हो गया। फिर अब देखिए यहाँ पे फिर इसको करेंगे एक, फिर एक दो तीन, फिर एक और डबल क्रोशिया इसके बीच में इस तरह से, इसको थोड़ा बड़ा करके ऐसे लेंगे। अब फिर सब डबल क्रोशिया पे डबल क्रोशिया, एक दो तीन चार, और ये पांचवा जो डबल क्रोशिया है ये हमारा इस चैन में बनेगा। देखिए चैन है, इसमें थर्ड चैन में हम ये बना लेंगे। तो देखिए बेसिकली हमारी डिज़ाइन कंप्लीट हो गई। पर अब नेक्स्ट रो में देखिए ये जो पैटर्न है वो इसके ऊपर बनेगा, ये पैटर्न इसके ऊपर बनेगा और ये पैटर्न इसके ऊपर बनेगा। तो आप थोड़ा सा देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन के बाद फिर देखिए एक दो तीन और ये चार। देखिए ये देखिए ये हमने चार डबल क्रोशिया बना लिया, ये हमारा एक और डबल क्रोशिया, टोटल पांच डबल क्रोशिया हो गए। अब देखिए ये जो स्पेस है इसके अंदर हम पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक दो तीन चार और ये पाँच, ठीक है। देखिए पांच डबल क्रोशिया में बनाए, यहाँ पे कोई चैन नहीं लिया, ठीक। अब देखिए ये फर्स्ट रो पांच डबल क्रोशिया के बाद हमने ये कैसे बनाया था, ये इस तरह से यहाँ पे हम दो चेन लेंगे, दो चेन, फिर ये जो पांच है इसमें से पहले वाले पे, पहले वाले पे हम एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे, देखिए इस तरह से, फिर लास्ट वाले पे इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इसे हम बंद करेंगे, ठीक। फिर एक दो, दो चेन। अब देखिए इसमें हम पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच। ये देखिए ये हमने पांच डबल क्रोशिया बनाए। फिर वापस से यहाँ पे देखिए पैटर्न रिपीट करेंगे। देखिए यहाँ पे पांच डबल क्रोशिया, पांच डबल क्रोशिया जैसे बनाया था, दो चैन लेंगे, फिर पहले वाले में हम एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर लास्ट वाले में हम इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इसे हम बंद कर देंगे। देखिए इसमें नहीं बनाया हमने, देखिए जो पांच है इसी के ऊपर बना है, देखिए इस तरह से, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे एक दो तीन, तीन चैन, सॉरी दो चैन, दो चैन लेंगे हम, फिर उसके बाद इसमें हम पांच डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ये देखिए पांच डबल क्रोशिया, फिर दो चैन, फिर देखिए पहले वाले में हम एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया, फिर लास्ट वाले में हम इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया, फिर इसे हम बंद कर देंगे, फिर दो चैन, फिर इसमें पांच डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच डबल क्रोशिया। अब ये जो है यहाँ पे हम डबल क्रोशिया पांचों बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार और पांचवा डबल क्रोशिया किसमें बनेगा, जो हमारी तीन थर्ड चेन है इसमें, देखिए इस तरह से, ठीक है। फिर यहाँ से हम टर्न हो जाएंगे, फिर देखिए एक, दो, तीन, ये हमारे पैटर्न की लास्ट रो है, ठीक। देखिए इस तरह से एक, दो, तीन और ये चार हो गया। अब देखिए ये जो पांच डबल क्रोशिया है इस पे आपको पांच ही बनाना है, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, ठीक है। अब पाँच के बाद देखिए, पाँच के बाद देखिए यहाँ पे जो बनाया था इसकी सेकेंड रो देखिए सेम वही रो है, बस शिफ्ट हो रही है डिज़ाइन। देखिए यहाँ पे हम इसके बीच में से, इसके बीच में से ऐसे हम डबल क्रोशिया बना लेंगे, फिर एक, दो, तीन, तीन चैन, फिर वापस से इसमें एक डबल क्रोशिया, ठीक है। फिर अब यहाँ से पांच डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है। देखिए, देखिए डिज़ाइन इस तरह से है, ठीक है। फिर से वापस से इसमें देखिए इसके बीच में से ऐसे हम लेके बना लेंगे एक डबल क्रोशिया, ठीक है। और फिर उसके बाद तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, फिर वापस से इसी में एक डबल क्रोशिया, फिर ये पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे इसके ऊपर, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, ठीक है। फिर वापस से इसके बीच में ऐसे हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, फिर इसमें, फिर इसमें बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, हो गया। फिर इसके बाद ये पाँच पे पाँच डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। तो पाँच आप थर्ड चेन में बना सकते हैं, इसमें भी बना सकते हैं, देखिए, ठीक है। तो ये देखिए, ये हमारी जो डिज़ाइन है वो कंप्लीट हो गई। अब रो फर्स्ट से, जो फर्स्ट रो हमने बनाई थी, वापस से स्टार्ट करेंगे। तो मैं थोड़ा सा बना के अब आपको ये डिज़ाइन दिखाती हूँ। जैसे रो फर्स्ट हमने स्टार्ट की थी वैसे ही बनाना है, ठीक है। अगर आपको टफ लग रहा है थोड़ा सा बैक करके देखिए, समझ में आ जाएगा। ये देखिए, ये मैंने चार डिज़ाइन बना ली, दो मैंने आपको बना के बताई थी, दो मैंने एक्स्ट्रा बनाई। देखिए इसका लुक बहुत ही प्यारा आता है, राइट और रॉन्ग दोनों साइड से जो डिज़ाइन है बेहतरीन लगती है। कार्डिगन बनाइए, शॉल बनाइए, स्टॉल बनाइए, जैकेट बनाइए, श्रग बनाइए, जो बनाना हो बनाइए, बहुत प्यारा है। टेबल कवर बना सकते हैं आप इससे, सोफ़ा कवर बना सकते हैं, फ्रिज कवर बना सकते हैं। धागे का यूज़ करके आप गर्मियों के लिए टॉप भी बना सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको ये सिंपल सोबर सी डिज़ाइन पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको डिज़ाइन कैसी लगी। Thanks for watching, bye bye.